हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, that is human resource management और personnel management के बीच में डिफरेंस क्या होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार दो नंबर में, चार नंबर में और कई बार लॉन्ग क्वेश्चन में भी पूछ लिया जाता है। दो चार क्वेश्चन को ऐड करके एक नया क्वेश्चन बनाया जाता है। तो बेसिकली human resource management का मतलब हम लोगों ने अपने लास्ट वीडियोज़ के अंदर भी डिस्कस करके रखा हुआ है कि human resource management actual में होता क्या है। That is all about like it is an art, यानी कि एक तरीके की एक आर्ट होती है, एक कला होती है। प्रॉपर तरीके से अपने जितने भी एम्प्लॉयज़ आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उनको प्रॉपर तरीके से मैनेज करने की एक तरीके की आर्ट होती है, जिससे कि सेट ऑफ गोल्स को अचीव किया जा सके। ठीक है, तो human resource management is an art और you can say कि effective and efficient way of management your employees workforce so that set of goals can be achieved. इस तरीके से आप कुछ भी एक तरीके की प्रॉपर डेफिनेशन को बना करके लिख सकते हो। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पर human resource management का ये मतलब हुआ कि हम प्रॉपर तरीके से अपने जितने भी वर्कफोर्स है, अपने जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनका प्रॉपर मैनेजमेंट कर रहे हैं, उनको ले करके आ रहे हैं, उनका जो भी टॉप टैलेंट है उसको अट्रैक्ट कर रहे हैं और उसको न कि उसकी सैलरी, उसके डेवलपमेंट के ऊपर बात कर रहे हैं, उसको सैलरी अच्छी खासी प्रोवाइड कर रहे हैं, उसको इंसेंटिव्स और बहुत सारे अलग बेनिफिट्स दे रहे हैं, उसको मोटिवेट कर रहे हैं काम करने के लिए। ठीक है, और उसके एम्प्लॉयज़ रिटेंशन की बात कर रहे हैं, एक अच्छा जो भी एम्प्लॉय होता है उसको हम रिटेन करके रख रहे हैं और एक जो नहीं अच्छा परफॉर्म कर पा रहा है उसको फिर से सिखाएंगे और अगर नहीं फिर भी वो सीख पाएगा तो उसको हम फिर से फायर कर देंगे। ठीक है, तो ये सारा होता है, this is all about human resource management. But अगर हम personnel management की बात करें तो देखो दोस्तों, पहले के टाइम पे क्या होता था, पहले के समय में इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट और ट्रेनिंग और ये सभी चीज़ों की इंसेंटिव्स वगैरह की सभी चीज़ों की बातें नहीं होती थी। सीधे सीधे क्या होता था कि भाई हम अगर तुमसे कोई काम ले रहे हैं तो हम उसके बदले तुमको कुछ पैसे देंगे और उसके बदले में तुम हमारा कुछ काम करोगे। यानी कि जो भी एम्प्लॉयज़ होते थे, जितने भी लेबर्स होते थे, उनको ऐसा आप मान सकते हो कि एक तरीके से लेबर के तरीके उनको ट्रीट किया जाता था कि केवल काम निकलवाया और उनको कुछ उसके बदले पैसे दिए, that's it, यानी हमारा और आपका रिश्ता मतलब ख़त्म। ठीक है, तो यही डेफिनेशन में प्रॉपर तरीके से बताया गया है कि effective and efficient use of human resource management, यानी कि ह्यूमन रिसोर्सेज को हम प्रॉपर तरीके से मैनेज कर रहे हैं सो that कि गोल्स कैन बी अचीव्ड, तो इसी को हम human resource management बोल रहे हैं। वाइल वी टॉक अबाउट कि personnel management का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब क्या होता है कि हम इसमें केवल एक तरीके की लिमिटेशन रख रहे हैं, एम्प्लॉय को हायर कर रहे हैं और हायर करने के बाद में उससे अपने बेनिफिट के लिए, केवल ऑर्गेनाइजेशन की बेनिफिट के लिए काम करवा रहे हैं, उसको उसके बदले में सैलरी प्रोवाइड कर रहे हैं, दैट्स इट, हमारा काम खत्म। ठीक है, उसके ना कोई ट्रेनिंग की बात है, उसके ना कोई डेवलपमेंट की बात है, ना हम उसको कुछ अलग से कोई कुछ मोटिवेट कर रहे हैं, ना उसको हम पेड टाइम ऑफ्स दे रहे हैं, ना इंसेंटिव प्रोवाइड कर रहे हैं, ना एच आर ए दे रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हम कुछ भी नहीं दे रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, रिस्पेक्ट क्या होती है एम्प्लॉयज़ की, ठीक है। अगर हम बात करें Human Resource Management में तो इसकी, इसमें क्या होता है, रिस्पेक्ट क्या है, यानी कि एम्प्लॉयज़ को एक तरीके से एसेट्स के तौर पर बनाया जा रहा है, यानी कि वो हमारी ऑर्गेनाइजेशन में रहें और हमारे लिए वो एक तरीके से एसेट का काम करें, ठीक है, उनके डेवलपमेंट की हम बात कर रहे हैं। वाइल वी टॉक अबाउट कि personnel management के अंदर हम लेबर, हम अपने एम्प्लॉयज़ को ऐसा लेबर की तरीके केवल ट्रीट, ट्रीट कर रहे हैं और अपने ऑर्गेनाइजेशन की ही बेनिफिट की बात करते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि एम्प्लॉय जो हो सकता है वो आपके साथ में लॉन्ग टर्म तक रहे, लंबे समय तक काम करे, क्योंकि आप उसके ग्रोथ की, आप उसके बेनिफिट की बा-, भी बात कर रहे हो ऑर्गेनाइजेशन के बेनिफिट के साथ साथ। वाइल इसके अंदर क्या होता है कि जो भी एम्प्लॉयज़ है उनका शॉर्ट टर्म होता है, यानी कि आज हम किसी नए लड़के को पकड़ के लेकर के आए, उसने काम किया, उसके बाद में उसको छोड़ दिया, उसको पैसे दे करके, फिर नए दूसरे को लेकर के आया, उसने काम किया, उसको हटा दिया, ठीक है। हम Human Resource Management के अंदर ऐसा नहीं है, हम उसको लेकर के आते हैं, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, उसको प्रॉपर ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं, उसको काम करने लायक बनाते हैं और उसके बाद में उसका डेवलपमेंट करते हैं और धीरे धीरे वो काम करना सीखता है, ठीक है। तो जॉब डिज़ाइन क्या होता है, यानी कि हम जॉब डिज़ाइन की बात करते हैं तो यहाँ पर देखो टीम वर्क, यानी कि ऐसा उसको टीम वर्क, यानी टीम वर्क के अंदर Human Resource Management एक तरीके से काम करता है। लेकिन हम personnel management की बात करते हैं तो सबको एक एक अलग अलग टास्क दे दिया जाता है कि तुमको इतना इतना काम करना था। इस तरीके से पहले के समय में किया जाता था कि इतना इतना तुमको काम करना है, ऐसे इतना इतना करना है, मजदूरी टाइप की समझ लो, तो वो, वो करना है तुम बस उतना करना ही है, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं, टीम वर्क के ऊपर बात करते हैं, बट पहले के समय में क्या होता था कि डिवीज़न ऑफ द लेबर की हम बात करते थे, ठीक है। ट्रेनिंग और डेवलपमेंट जैसा मैंने बता ही दिया कि ट्रेनिंग और डेवलपमेंट की अभी बात करते हैं हम लोग, Human Resource Management के अंदर हम बात करते हैं, उसको मैनेजर, लीडर बनाना, सुपरवाइजर बनाना और उसके अलावा मैनेजर की पोस्ट तक की हम बात करते हैं, ठीक है, ट्रेनिंग और डेवलपमेंट की। लेकिन personnel management के अंदर इस सारी चीज़ों की बातें नहीं करी जाती थी, एक तरीके से लिमिटेड केवल चीज़ें होती थी, ठीक है। अब इसके बाद में हम क्या बात करते हैं कि बेनिफिट्स की बात करें तो हमने क्या-क्या देखा कि यहाँ पर दोनों लोगों का बेनिफिट हो रहा है, एम्प्लॉय का भी बेनिफिट हो रहा है, ऑर्गेनाइजेशन के भी बेनिफिट हो रहा है। लेकिन personnel management के अंदर हम पहले के समय में केवल ऑर्गेनाइजेशन के बेनिफिट के बारे में सोचते थे, केवल एम्प्लॉय के बाद के बारे में नहीं सोचते थे, ठीक है। फ्लो ऑफ कम्युनिकेशन की बात करें, जैसे कि सपोज दैट कि अगर कोई भी एम्प्लॉय को कोई दिक्कत है, परेशानी है, तो वो डायरेक्ट जा सकता है अपने मैनेजर के पास में, डायरेक्ट hrmanager के पास जा सकता है, या फिर टॉप मैनेजमेंट के पास में भी इवन जा करके अपनी बात को रख सकता है। लेकिन personnel management के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता था। उसमें कोई आपको अगर समस्या है, दिक्कत है, तो आप अपने बॉस से अगर बात करोगे तो डायरेक्ट, यानी कि आप जा सकते हो, नो कि कोई अगर आपको दिक्कत है तो आप छोड़ करके चले जाओ, लेकिन बात प्रॉपर तरीके से नहीं कर सकते थे या फिर रिस्ट्रिक्टेड ही होती थी। लेकिन आज के टाइम पे क्या है कि अगर आपको कोई दिक्कत है, समस्या, उसका प्रॉपर सॉल्यूशन करने के लिए एचआर डिपार्टमेंट बैठा हुआ है, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं लास्ट में एक और भी पॉइंट है, डिसीजन मेकिंग। आज के समय में क्या होता है दोस्तों कि Human Resource Management के अंदर participative and decentralised decision making होती है। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब समझते हो आप लोग, यानी कि पावर को क्या करना, डिस्ट्रीब्यूट करना, केवल ये नहीं कि जो कि जो भी केवल कंपनी का ऑनर है या कंपनी का मालिक है केवल वही ही वही सारे डिसीजन लेगा। बहुत सारे अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन में एक मैनेजर लेवल के पोस्ट पे लोग बैठे हुए हैं, वो लोग भी डिसीजन लेंगे, ठीक है। वाइल personnel management के अंदर ऐसा नहीं होता था कि हम केवल जो भी ऑनर होता है कंपनी का वही डिसीज़न ले सकता था, ठीक है। तो ये बेसिकली डिफरेंस है Human Resource Management और personnel management के अंदर। आई होप दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि पहले सम, पहले के समय में हम लोग एम्प्लॉयज़ की बेनिफिट की बात नहीं करते थे, केवल ऑर्गेनाइजेशन की बेनिफिट की बात करते थे, तो वो चीज़ ज़्यादा अच्छी नहीं थी। लेकिन आज के समय में हम जब Human Resource Management की बात करते हैं तो सबकी ग्रोथ हो, सबका विकास हो, इस तरीके से सबको लेकर के चलते हैं। ऑर्गेनाइजेशन भी ग्रो करे, एम्प्लॉय भी ग्रो करे, सब लोग नो कि ताकि वो हमारे साथ में ज़्यादा लंबे समय तक, लॉन्ग टर्म तक काम कर सके, इस चीज़ के ऊपर हम फोकस करते हैं, ठीक है। तो ये आई होप दोस्तों क्लियर हो गया होगा। कोई कंफ्यूजन डाउट हो सकता है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम दूसरे नए टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो thank you for watching this, thank you once again.